तो अगर आपको अभी के टाइम पे थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस रेंज में एक परफॉर्मेंस सेंट्रिक या फिर गेमिंग स्मार्टफोन परचेज करना है, जहां पर आप मीडियम टू हैवी लेवल तक की गेमिंग कर पाएं, बट आप कंफ्यूज हो और डिसाइड नहीं कर पाए हो कि कौन से स्मार्टफोन के साथ जाना चाहिए, तो मैंने आज की इस वीडियो में थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की बजट में आने वाले पांच अल्टीमेट गेमिंग स्मार्टफोन्स को कंसीडर करा है, जिन्हें आप अभी के टाइम पे कंसीडर कर सकते हैं। सो बिना किसी तरीके चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर बात करें हमारी लिस्ट के सबसे पहले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है आईक्यू की तरफ से आने वाला है iQOO Neo seven Pro five G smartphone के बारे में, जो कि आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिल जाएगा। और ये इस बजट का one of the best gaming smartphone है, because आपको इस स्मार्टफोन में डुअल चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि इस बजट का पहला स्मार्टफोन है ऐसा। एंड इसकी जो प्राइसिंग है प्राइस ड्रॉप के कारण कम है अभी के टाइम पे, बट जब यह लॉन्च हुआ था तब थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइसिंग में लॉन्च हुआ था। तो अगर डिटेल्स बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में,
यहाँ पर आपको मिल जाता है परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 1 का चिपसेट, जो कि 3.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड एक पावरफुल ऑक्टा कोर 5G processor है। यहाँ पर आपको एट जीबी तक की रैम सपोर्ट एंड 128 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। और वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी 5000 एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 120 वाट का फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पर आपको बड़ी बैटरी के साथ साथ फास्ट चार्जिंग भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। और वहीं अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.78 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि ten eighty into twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 388 पीपीआई पिक्सल डेंसिटी पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको एच डी आर टेन प्लस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, थर्टी नाइन निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। एंड वहीं यहाँ पर आपको वन हंड्रेड ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। सो डिस्प्ले वाइज आपको यहाँ पर काफ़ी बढ़िया स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। और इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफी फीचर्स के तौर पर 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support, जहाँ पर आपको 8 मेगापिक्सल का एक सेकेंडरी कैमरा और प्लस 2 मेगापिक्सल का एक थर्ड आपको यहाँ पे कैमरा देखने को मिल जाता है। और आप इस कैमरा सेटअप के साथ 4 की क्वालिटी में अपनी वीडियोस को 30 एफ पी एस पर अल्ट्रा एच डी में ईजिली रिकॉर्ड कर सकते हैं। और इसके अलावा भी आपको 16 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ भी फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है।
इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है पोको की तरफ से आने वाला पोको का latest F six five G smartphone. और ये स्मार्टफोन अभी के टाइम पे आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिल जाएगा। तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पर भी आपको परफॉर्मेंस के लिए प्रोसेसर काफी दमदार देखने को मिल जाता है और बाकी सारे स्पेसिफिकेशंस तो कमाल के देखने को मिलते ही हैं। तो जिन्हें भी पोको का स्मार्टफोन पसंद है या फिर पोको की तरफ ही जाना चाहते हैं, उन्हें मैं रिकमेंड करूंगा ये वाला स्मार्टफोन। तो अगर डिटेल से बात करें इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon eight S Gen three का थ्री गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाता है, जहां पर आपको एट जीबी रैम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम two hundred fifty six GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। एंड वहीं आपको बैटरी के तौर पर भी फाइव थाउजेंड एम एच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम 90 वाट तक का टर्बो पावर चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले के तौर पर अगर बात करी जाए तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर भी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंचेस की एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि twelve hundred twenty into twenty seven hundred twelve pixels की है।
और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 446 ppi pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी, 120 हर्ट्ज तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। एंड एट the end अगर फोटोग्राफी के बारे में बात करें तो 50 प्लस 8 मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलेगा विथ OIS support. और आप यहाँ से मैक्सिमम फोर की क्वालिटी में 60 FPS पर इजीली अल्ट्रा एचडी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड भी कर पाओगे। और इसके साथ साथ आपको 20 मेगापिक्सल का सामने की तरफ भी फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस अभी के टाइम पे बेस्ट हैं, तो आप इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है वन प्लस की तरफ से आने वाले one plus eleven R five G smartphone को। और ये स्मार्टफोन अभी के टाइम पे आपको ट्वेंटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइसिंग में देखने को मिल जाएगा, तो आप अभी के टाइम पे इस स्मार्टफोन के साथ भी जा सकते हैं। और इसकी भी प्राइसिंग प्राइस ड्रॉप के कारण ही इतनी कम है और स्पेसिफिकेशंस के मामले में अभी भी जस्टिफाई करता है। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में,
तो इस स्मार्टफोन में आपको परफॉर्मेंस के तौर पर Qualcomm Snapdragon 8 plus Gen 1 का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 3.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। इसके अलावा आपको एट जीबी का रैम सपोर्ट एंड 128 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे बैटरी स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 5000 थाउजेंड एम एच की एक काफ़ी बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि 100 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ देखने को मिलती है। सो या जब भी आपका स्मार्टफोन डिस्चार्ज हो जाएगा तब आप फास्ट चार्जिंग के हेल्प से काफ़ी जल्दी उसे चार्ज कर पाओगे और फिर दोबारा से उसे उतनी ही स्पीड में यूज़ कर पाओगे। एंड इसके बाद अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको 6.74 इंचेस का एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिल जाती है और ये भी 1214 टू 2772 पिक्सल्स की है। इसके अलावा ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 451 ppi pixel density पे वर्क करता है। इसके अलावा आपको 1415 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस भी देखने को मिल जाती है। एंड फॉर स्मूथ एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर भी 120 एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट देखने को मिलता है और स्क्रैचेस से प्रोटेक्शन के लिए आपको यहाँ पर कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने को मिल जाती है। सो हाँ, डिस्प्ले वाइज आपका ये स्मार्टफोन बढ़िया परफॉर्मेंस के साथ देखने को मिलेगा। जब भी आप कोई कंटेंट कंज्यूम करोगे तब आपका जो एक्सपीरियंस रहेगा वो काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा। इसके बाद अगर discuss करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफी फीचर्स के तौर पर 50 megapixel plus 8 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद OIS support. और आप इस कैमरे के साथ 4K में अपनी वीडियोस को 30 FPS पर ईजिली अल्ट्रा एचडी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। और आपको सामने की तरफ भी सोनी IMX 890 का 16 मेगापिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है।
इसके बाद चलिए फाइनली अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है रियलमी की तरफ से आने वाले Realme G T sixty five G smartphone को। सो जिनको भी इस बजट का रियलमी की तरफ से आने वाला कोई एक गेमिंग स्मार्टफोन परचेज करना है वो लोग इस स्मार्टफोन को कंसीडर करेंगे। और रियलमी की जो जी टी सीरीज है वो अपने परफॉर्मेंस एंड स्पेसिफिकेशंस के लिए ही जानी जाती है और लगभग काफ़ी टाइम बाद इस सीरीज में कोई स्मार्टफोन देखने को मिला है। तो अगर आप इस सीरीज के लवर हैं या फिर रियलमी का ही स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं तो ये स्मार्टफोन आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए Qualcomm Snapdragon 7 plus Gen 3 का एक 2.8 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड ऑक्टा कोर प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको maximum eight GB RAM support के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। बैटरी के तौर पर अगर बात करें फिफ्टी फाइव हंड्रेड एमएच की काफी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ मैक्सिमम वन ट्वेंटी वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें वहीं पे इसके डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.78 इंचेस की एक L T P O AMOLED display देखने को मिल जाती है, जो कि 1264 इंटू 2780 पिक्सल्स की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 450 PPI pixel density पे वर्क करती है। यहाँ पर आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की प्रोटेक्शन मिल जाती है and for smooth experience 120 hertz तक का मैक्सिमम रिफ्रेश सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद फाइनली अगर बात कर लें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 प्लस 8 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और आप यहाँ से मैक्सिमम 4K quality में 60 FPS पर इजिली अल्ट्रा एचडी में अपनी वीडियोस को रिकॉर्ड भी कर पाओगे। एंड वहीं आपको 32 मेगापिक्सल का एक सामने की तरफ सोनी का काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाएगा। सो आप इन चारों में से किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं अगर आपको थर्टी थाउजेंड रुपीज की बजट प्राइसिंग में एक one of the best gaming smartphones को कंसीडर करना है। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए राधे राधे।